एएफटी यानी Armed Forces Tribunal के आदेश की अवहेलना करने पर Armed Forces Tribunal चंडीगढ़ ने मेजर जनरल के खिलाफ जारी किया Warrant, हो सकती है गिरफ्तारी। सशस्त्र बल न्यायाधिकरण एएफटी चंडीमंदिर, पंचकुला की चंडीगढ़ पीठ ने मेजर जनरल अशोक सिंह ADGPS सेना मुख्यालय और अलका शर्मा, प्रिंसिपल financial adviser, सेना मुख्यालय के खिलाफ जमानती Warrant जारी किया है। इन दोनों ने Armed Forces Tribunal के फैसले की अवमानना की है। Armed Forces Tribunal ने इस दोनों को व्यक्तिगत रूप से बेंच के सामने पेश होने के लिए कहा था, लेकिन दोनों 30 मई को अनुपस्थित थे। न्यायमूर्ति धरम चंद चौधरी की अध्यक्षता वाली खंडपीठ ने इससे पहले 22 मई को अपने प्रस्ताव पर मेजर जनरल सिंह के खिलाफ अवमानना मामला शुरू किया था। मामला एएफटी के 2017 के एक फैसले के कार्यान्वयन से संबंधित है, जिसमें न्यायमूर्ति एम एस चौहान ने फैसला सुनाया था कि ऑनररी नायब सूबेदार रेगुलर नायब सूबेदारों को दी जाने वाली पेंशन के न्यूनतम स्तर के हकदार है। जस्टिस चौहान ने यह भी निर्देश दिया था कि चार महीने के भीतर संशोधित वेतन तालिका तैयार की जाए। ऐसा न करने पर ऐसे ऑनररी नायब सूबेदार के बकाया यानी अरियर पर आठ प्रतिशत प्रति वर्ष की दर से सरकार ब्याज के हकदार होंगे। इस आदेश के बाद टेबल्स को तो चार महीने की अवधि के बाद संशोधित कर दिया गया, लेकिन ब्याज का भुगतान नहीं किया गया। इसलिए कई मानद ऑनररी नायब सूबेदार्स ने ब्याज के भुगतान के लिए Armed Forces Tribunal से संपर्क किया। वकील भीमसेन सहगल ने समझाया। वर्तमान में इस मुद्दे पर छह सौ चौहत्तर निष्पादन आवेदन Armed Forces Tribunal के समक्ष लंबित है। रक्षा मंत्रालय ने पीनल इंटरेस्ट के भुगतान को मंजूरी दे दी है, लेकिन फ़ाइल मेजर जनरल सिंह और अलका शर्मा के स्तर पर लंबित है। 30 मई को सुनवाई के दौरान जस्टिस चौधरी की अध्यक्षता वाली बेंच ने कहा, मेजर जनरल सिंह खुद मौजूद नहीं है, यद्यपि आप नी जगह पर वीरेंद्र कुमार सिंह, उप निदेशक कार्मिक सेवाएँ चार को भेज दिया था। अवमानना कार्यवाही में खुद को उपस्थित होना पड़ता है, न कि प्रॉक्सी को। खंडपीठ ने कहा कि जिस आदेश पर अमल करने की मांग की गई थी, उसे भी लागू नहीं किया गया। शर्मा की ओर से खंडपीठ के समक्ष एक पत्र पेश किया गया था, जिसमें दावा किया गया था कि वित्तीय कोण से पुनरीक्षण के लिए कागजात उन्हें मेजर जनरल सिंह के कार्यालय से कभी प्राप्त नहीं हुए थे। लेकिन खंडपीठ ने कहा कि पत्र का कोई संज्ञान नहीं लिया जा सकता क्योंकि इसमें उनके हस्ताक्षर नहीं थे। दरअसल मामला जवानों की पे और पेंशन से जुड़ा है। Armed Forces Tribunal के आदेश की यहाँ घोर अवहेलना की गई है। इन अधिकारियों को न्यायालय से भी डर नहीं लगता है। ऑनररी नायब सूबेदार्स को तय समय में रेगुलर नायब सूबेदार के बराबर लाभ दिया जाना था, लेकिन मेजर जनरल अशोक सिंह ADGPS ने ये लाभ जारी करने में देरी की थी और पीनल इंटरेस्ट नहीं दिया। अब Armed Forces Tribunal चंडीगढ़ ने कंटेम्प्ट ऑफ़ कोर्ट की कार्यवाही की है और मेजर जनरल अशोक सिंह ADGPS को Warrant जारी किया है। यदि इस प्रकार के मामलों में इतनी कठोर कार्यवाही करना शुरू कर दिया जाए तो जेसीओ जवानों का हर है समय पर मिलने लगेगा। सभी जेसीओ जवान Armed Forces Tribunal के इस फैसले का तहेदिल से स्वागत कर रहे हैं। जय हिंद।